महाराष्ट्र की राजनीति में हाल ही में एक महत्वपूर्ण घटना घटी है, जिसमें महाविकास आघाड़ी नामक गठबंधन ने सीटों का बंटवारा कर लिया है। इस गठबंधन का हिस्सा हैं शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी। इस गठबंधन के मुताबिक महाराष्ट्र में कुल 48 सीटों में से शिवसेना 21 सीटों पर, कांग्रेस 17 सीटों पर और एनसीपी 10 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। यह ऐलान गठबंधन की मजबूती को दर्शाता है और सहमति का परिणाम है, जिससे यह स्पष्ट होता है कि गठबंधन में एकता और समन्वय है। इस घटना से संबंधित राजनीतिक दलों ने अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए अपने अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया है। शिवसेना ने अपने 21 सीटों के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। कांग्रेस ने अब तक अपनी 17 सीटों में से 13 उम्मीदवारों का ऐलान किया और अब तक एनसीपी शरद पवार ने अपनी 10 सीटों में से सात का ऐलान किया है। हमारे सहयोगी रौनक कुकड़े ने बात की है नाना पटोले से। कांग्रेस की जो सीट शेयरिंग हुई है या जो गुत्थी सुलझी है, आ उसके उससे कांग्रेस कितनी संतुष्ट है, यह यहां कहीं पर कोई जमीनी स्तर पर बगावत तो नहीं है। सुनिए क्या कह रहे नाना प्रॉब्लम हमारे कार्यकर्ता नेता समझाया जाएगा। ड।